क्लास 6 की हनी सकल बुक की पोएम नमबर 7 वोकेशन की समरी को डिसकस करेंगे समरी इंग्लिश एक बच्च अपने स्कूल जाता है दस बजे सुभे एर दिन वो एक चुड़ी बेचने वाले से मिलता है और जो बैंगल सेलर है जो आदमी है वो बहुत ही आराम से पूरे दिन बिताता है और जो बच्चा है वो बहुत ज़दे tempted हो जाता है, वो यह चाहता है, कि जो वो happy hawker, जो खुश, जो चोड़ी बेचने वाला है, वो उसका काम ले ले, vocation का मतलब होता है, कोई भी काम, जिसके लिए आप trained हो, In the afternoon, the child comes back from the school, और दुफहर में, वो बच्चा स्कूल से वापस आता है, He sees a gardener working with spade, यह न कोठी, एक माली को देखता है, जो कि कोठी में काम कर रहा है, अपनी कुदाली से, या फावडे से, The gardener is his own master, और जो माली है, वो अपना खुद का master है, Soils का मतलत है, गंदा करना, तो अपने कपड़े पर मिट्टी भी लगा लेता है, बारिश में वो भीग भी जाता है, But nobody scolds or punishes him, और कोई भी उसको डाटता नहीं है, कोई भी punishment नहीं देता है, कोई सजा नहीं देता है, The child wishes he too were a gardener, free to do what he liked, और फिर बच्चा ये च्छा करता है, कि काश वो भी एक माली होता, वो अपना कोई भी काम freely कर सकता है, वो जो भी चाता है, वो करना चाता है माली की तरह, At night, the child sees the watchman, रात में बच्चा watchman को देखता है, At night, the child sees the watchman on duty, रात में बच्चा एक चौकिदार को देखता है duty पर, The lone man carries a lantern and keeps walking in the lane all night, अकेला अदमी एक लाल टिन अपने साथ रखता है, और पूरे दिन गली में चक्कर लगाता रहता है, The child envies the watchman, और जो बच्चा है, वो जो चौकिदार है, उसे बहुत जादा से जलन होती है, He too wants to go about freely and do what he likes, और वो भी जो चौकिदार की तरह freely काम करना चाता है, और वो का जो उसे पसंद है, word notes, now let's discuss the word meanings of difficult words, gong, a metal object which makes a long when you hit it, gong का मतला होता है घंटा, lane, narrow street यानि की गली, crystal, made of glass, crystal शीशे का बना हुआ होता है, bangles, jewelry worn around the wrist for decoration, यानि की चूडिया, hawker, vendor, यानि की फेरी वाला, hurry on, go fast, make hast, यानि की जल्दी से भागना, spade, a tool to dig, खोदने के लिए एक औजार, यानि की फावडा, soils, makes dirty, यानि की गंदा करना, take to task, rebucks, यानि की डांटना या फटकारना, bake, feel very hot, यानि की धूप में तपना, watchman, guard, यानि की पहरेदार, lonely, deserted, यानि की सुनसान, giant, monster, यानि की देत्य, swings, moves, यानि की हिलना, डुलना, chase, follow, यानि की पीछा करना, so that's all in today's poem, see you in the next poem everyone, thank you so much for watching the video, आज का lesson अगर आपने enjoy किया, तो इस video को like करें, share करें knowledge अपने friends के साथ, comment section में आप मुझे अपने feedback दीजिए, ऐसे ही और interesting lessons के लिए, इस channel को subscribe करें, until next time, keep practicing English.